एक महिला के साथ रेप किया, संबंध बनाए और संबंध बनाने के बाद उसके प्राइवेट पार्ट में गरम जलते हुए तवे को डाल दिया। उसके बाद उस महिला का अर्धनग्न शव उसके दरवाजे की दहलीज पर लोगों को पड़ा मिला। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर, पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना Chhattisgarh ke Champa की है, वार्ड नंबर टू की। वार्ड नंबर टू में पूनम नाम की एक महिला रहा करती है जिसकी उम्र पचपन साल है। उसके पति की मौत दो साल पहले हो चुकी है। पति का नाम होता है दिगंबर। पूनम अब अपने पति के बगैर, क्योंकि उसके बच्चे भी नहीं हुए थे, और अब अपने पति के बगैर अपने घर में अकेली रहा करती है। गुजर बसर करने के लिए वह लोगों का झाड़ू, बर्तन, पोछा ये काम किया करती है। अब क्या होता है, एक दिन पूनम काम पर नहीं जाती है तो जिन घरों में वह काम पर जाया करती थी उन घरों के लोग इंतज़ार कर रहे थे कि पूनम आएगी, झाड़ू, बर्तन, पोछा यह काम करेगी, लेकिन पूनम आती नहीं है। तो सभी घर वाले चिंतित होते हैं जो जिन जिन घरों में वह जाती थी। तो कोई उसके घर जाता है, घर जाकर जैसे देखता है तो पूनम अपने घर के दरवाजे में अर्धनग्न अवस्था में मृत पड़ी थी। वह उसको देख करके जोर जोर से हल्ला मचाने लगता है। गांव के लोग इकट्ठे हो जाते हैं और फिर वहां पर डेड बॉडी को देखने लगते हैं। उसके बाद पुलिस को बुलाया जाता है। पुलिस आती है, उस सबको अपने कब्जे में लेती है और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है। अब पुलिस यहाँ पर पूछताछ करने लगती है कि तुम्हें क्या लगता है इसको किसने मारा होगा। गांव वाले यहाँ पर एक ही बात कहते हैं कि साहब, हमारे गांव में सूरज नाम का एक बदमाश है, वह आया हुआ है फिलहाल छूट करके, और वह जब भी छूट कर आता है कोई ना कोई कांड करके ही जाता है और हमें शक है उसी ने यह कांड किया होगा। पुलिस को तो बस क्लू मिलना चाहिए था। अब पुलिस उस सूरज नाम के बदमाश को उठा लेती है और उठा करके उससे सख्ती से पूछताछ करती है। सूरज से जब सख्ती से पूछताछ की जाती है तो वह सारी घटना पुलिस को बयां कर देता है। सूरज जो कि बदमाश है वह गांव में आया हुआ था, गांव में घूम रहा था। तभी उस महिला के घर का दरवाज़ा खुला हुआ था। वह महिला खाना वगैरह बना रही थी रात को नौ दस बजे। तो वह उस महिला के घर में घुस जाता है। वहां जाकर उसके साथ वह दरिंदगी करने लगता है, लेकिन महिला उसको दूर भगाती है तो वह महिला के साथ ज़बरदस्ती रेप कर देता है। उसके बाद महिला ज़बरदस्ती उससे छूट करके बाहर जा करके ज़ोर ज़ोर से शोर मचाने लगती है, लेकिन इतने में ही वह सूरज नाम का बदमाश उसको फिर से घर के अंदर घसीट लेता है। और गर्मियों के दिन थे, लोगों के पंखे वगैरह चले हुए होते हैं, तो किसी को उसकी आवाज़ सुनाई नहीं दी थी। वह सूरज उसके साथ दोबारा से रेप करना चाहता था, लेकिन महिला अब उससे छूटना चाहती थी, भागना चाहती थी। वह उस महिला के, के गर्दन पर पैर रख देता है, पहले तो उसको ज़मीन पर डाल देता है और वहीं पर एक तवा रखा हुआ था जिस तवे से वह रोटी सेक रही थी, उस तवे को उसके प्राइवेट पार्ट में ज़ोर ज़ोर से मारने लगता है। महिला बहुत ज़्यादा घायल हो जाती है, चीख भी नहीं सकती है क्योंकि उसने गर्दन पर पैर रखा हुआ था और थोड़ी देर में तड़प तड़प कर उस महिला के प्राण पखेरु उड़ जाते हैं क्योंकि उसके ऊपर मार भी लग रही थी और गर्दन को पैर से दबाया हुआ था।
थोड़ी देर में वह मर जाती है। उसके बाद वह जो बदमाश होता है उसके हाथ पाँव में से सोने चांदी की चीज़ों को उतारता है, घर में से भी कुछ सामान लेता है और वहाँ से फरार हो जाता है। दोस्तों, यह सारी घटना वह बदमाश पुलिस को बताता है। पुलिस उसको दोबारा से अरेस्ट करती है और फिर उसको जेल में भेज दिया जाता है, उसके ऊपर केस दर्ज किया जाता है। और यहाँ पर वह सूरज बदमाश फिर से छूटेगा, फिर से किसी कार्य को अंजाम देगा। इसी तरह से उसका जीवन चल रहा होता है। तो ऐसे बदमाशों को क्या जेल में से छोड़ देना चाहिए? जो इतने खतरनाक अपराधी होते हैं, क्या उनको लीव देनी चाहिए, छोड़ना चाहिए, थोड़े बहुत दिन के लिए घर छोड़ना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए। अगर दिखाई दे रहा है कि ये अपराधी बहुत बड़ा है, गुनहगार है, किसी को भी नुकसान पहुंचा सकता है, तो ऐसे अपराधी को कभी भी गांव में या उसके घर पर नहीं छोड़ना चाहिए, उसको जेल की हवाला हवालात के अंदर ही रखना चाहिए। तो दोस्तों, आप क्या कहना चाहोगे इस घटना से? यहाँ पर पूनम अकेली रहा करती थी बेचारी, और उसके घर में ज़बरदस्ती घुस करके उस बदमाश ने उसकी असमत लूटी और उसके बाद उसकी हत्या कर दी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट जब आती है तो पुलिस भी देखती है उस रिपोर्ट के अंदर उसके प्राइवेट पार्ट में चोटों के निशान थे और उसके साथ रेप किया गया था और उसके बाद उसका गला घोंट कर उसको मारा गया था। तो यहाँ पर केस पुख्ता हो जाता है, अपराधी को जेल हो जाती है। तो क्या कहना चाहोगे इस घटना के बारे में? अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और ऐसे ही वीडियो मैं बनाकर यहाँ पर लेकर आता हूँ जिन वीडियो से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। हमें अपने जीवन में कभी भी छोटी मोटी गलती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हम गलती करेंगे तो हमारे साथ भी कुछ भी हो सकता है। इसलिए कभी गलती ना करें और सावधानी से रहें, सतर्कता से रहें, कभी किसी का बुरा ना चाहें, बुरा ना सोचें, एक आम इंसान की तरह जीवन जिएं और आप ऊपर वाले का नाम याद करते रहें। दोस्तों, अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।